नमस्कार, आज देश भर में कॉंग्रिस के कारिकरता, कॉंग्रिस के नेता, उन लोगों के पक्ष में अपने आवाज उठा रहे हैं, जो लॉक्डाउन से, कॉरोना महामारी के असर से सबसे जादा प्रभवित हैं। हम इसलिए ये काम कर रहे हैं ताकि सरकार उनकी आवाज सुने, दस हजार रुपए की मांग की हर जरूरत मंद के अकाउंट में तुरंट दस हजार रुपए डाले जाएं, ये एक मांग है हमारी, दूसरी मांग की अगले छे महीनों के लिए प्रती माह साड़े साथ हजार साथ साथ जो घर पौँचे है, जो प्रवासी मस्दूर घर पहुंच चुके है, गाउं में पहुंच चुके हैं, उनके लिए, उनकी मदत के लिए, मनरेगा के जो कारिक दिन है, वो 100 दिन से 200 दिन तक बढ़ह जाये, जो चोटे व्यापारी है, जो लौक्डाउन के असर से जूज रहे हैं, जिनके पास दो महीनों से कोई बिजनिस नहीं है, जो छोटे दुकानदार हैं, बुनकर हैं, छोटे व्यापारी हैं, उनकी मदद के लिए सरकार कुछ करें, एक वित्तिय पैकेज दे, जिससे कर्ज नहों उन पर, जिससे उनके हाथों महत्वपून तरे से भाजप्पा के नेताओं, राजनीती बंद करिए, ये राजनीती का समय नहीं है, ये वो समय है, जो जब पूरा देश इकठा होना चाहिए, जब हर राजनीतिक पार्टी के नेता सब को इकठा होकर अपनी अलग-अलग राजनीतिक परहिजों को दूर करके, अपनी विचार धारत के जो डिफरेंसिज हैं, उनको दूर करके, हम सब को एकठा होकर लोगों की मदद करनी है, जब UP में ये सब बस का हुआ, ठीक है, आपने हमारी हजार बसों को नकार दिया, कोई बात नहीं, हमने तो कहा भी था कि आप अपने बैनर स्टिकर लगा लेजिए, हमें उससे कोई इशू नहीं था, फिर भी आपने वो उफर नकारा, 12,000 बसें जो UP रोडवेज की हैं, आपने एलान किया कि हम इनको चलाएंगे, लेकिन आज तक ये सिर्फ कागज पे चल रही है, सडकों पर आपने उतारा नहीं है, इसी तरह से महराश्च की सरकार को देखिए, महामारी का एक बहुत भयंकर रूप है महराश्च में, उससे सरकार लड़ रही है, और आप सहयोग देने के बज़ाए उस सरकार को गिराने की कोशिश कर रहे हैं, उसको अस्थिर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं खास तोर से आपको कहना चाहती हूँ, कि ये सहयोग का समय है, देखिए, हम सब के उपर इस देश की जनता का कर्ज है आप रिनी है, हम रिनी है हमारे हर दुख में, हर सुख में जनता ने हमारा साथ दिया आपका भी दिया आपकी विजय में आपका जैजेकार किया हमारी पराजय में हमारे साथ खड़े रहे अपनी उदार्ता से हमेशा इस देश की जनता ने हमारा साथ दिया है आज इस देश की जनता दुखी है, तरस्थ है, तडप रही है एक बेटा खुद बैल बनकर बैल गाड़ी में अपने परिवार को बिठा कर चल रहा है एक बेटी अपने पिता को साइकल पे बिठा कर छे सो किलोमीटर साइकल चला रही अपने गाओं पर श्रमिक ट्रेनों में मजदूरों की लाशे पड़ी है एक बच्चे का दम अपने पिता की गोद में तूट रहा है एक मा की लाश रेलवे के प्लाटफॉर्म पे पड़ी है उसका बच्चा उसे जगाने की कोशिश कर रहा है इस देश की एक एक मा इस दृश्य को देख रही है एक एक मा उस मा के दिल के साथ जुड़ी हुई है एक-एक माँ रो रही है हमारी भारत माता रो रही है और आप मौन है आप कुछ नहीं कह रहे है आप आगे नहीं आ रहे है सहायता नहीं कर रहे है ये कोई राजनियतिक मांग नहीं है जो हम उठा रहे है ये मानवियता के अधार पर मांग है हम आपसे अग रह कर रहे हैं कि राजनीती छोड़िए जिस जनता ने हम सब को बनाया है जिस जनता ने आप में विश्वास रखा है जिस ने आपको बनाया है आपका साथ दिया है अब ये समय है कि हम सब आप इस जनता का साथ दे इस दुख की घड़ी में इस संकट के समय में आप एक-एक भारतवासी के साथ खड़े रहें जो सबसे ज़्यादा जरूरत मंद हैं जो सबसे ज़्यादा तड़प रहें जो सबसे ज़्यादा दुखी हैं उनके साथ आप खड़े रहें मैं जानती हूँ कि उत्तर प्रदेश के बहुत सारे कारिकरता भी मुझे अभी फेस्बूक पे देख रहे होंगे मैं आप सब को दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ हमारे अध्यक्ष गिरफतार हुए हैं लेकिन हिम्मत नहीं हारे मैं जानती हूँ कि वो वहाँ पर भी लड़ रहे हैं और आपके साथ हैं और आप सब उनके साथ खड़े हुए हैं आपने आवाज बार बार उठाई हैं हम लड़ते रहेंगे वह लड़ते रहेंगे, ये हमारा कर्तव्य है, हमारा कर्तव्य ये है कि हम सब के लिए अपनी आवाज उठाएं और न्याएं मांगें, तो मैं आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, ये एक मौका है कि मैं आप सब को भी बताओं कि हमने पिछले डेर मही में आप अपने साधनों से, पूरी तरह से अपनी कोशिश से आपने आज तक 90 लाख लोगों की मदद की है और आप करते रहें, इसलिए मैं आप सब को धन्यवाद देना चाहती हूँ और जो भी देख रहे हैं, मैं आप से आग्रह करती हूँ कि आप भी अपने स्तर पर किस किसी भी माध्यम से, फेस्बुक से, ट्विटर से, किसी भी माध्यम से आवाज उठाएं ताकि न्याय मिले, ताकि जो दुखी है, जो त्रस्थ है, जो परिशान है, हम उनकी मदद कर पाएं, आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद, जैहिन